आप सभी को मेरा अपर नाम हर्बल रेमिडिज नैचर स्टेजर मापका स्वागत है मैं तो आज हुल-हुल के बारे में बताएंगे हुल-हुल डॉग मस्टर्ड यह जो आप देख रहे हैं पॉड्स इनसे मस्टर्ड की सेप में मस्टर्ड जैसे गोल-गोल बीज निकलते हैं और इसको किलियोflowingわかते हैं यह ठोड़े साथ चिपचिपब विसकस का स्टेंस हैं इसकी मौझ भी ठोड़ेए थोड़ी सिप्चिपेश्य बस्क्राइस जैसी लग रही है् ग्लेंडूलर ट्रैकॉम इसमें होते हैं और इसके अंदर जो ठोहं बीज निकलते हैं इनको हम प्रोपेगेशन हो जाता है और इनका उप्योग पेट के अंदर कीड़ों को दूर करने के लिए किया जाता है जो इसके अंदर सीट्स निकलते हैं उन्हें से हम बुखार के रेमिडेशन के लिए उप्योग में लाते हैं साथ ही इसके पत्र आप देख रहे होंगे इसके पत्र का जूस एक्स्टेक्ट कर लेते हैं इसके पत्र का जूस बनाकर उसको अगर कान में दर्द हो तो दो से तीन ड्रॉप कान में डालते हैं वित्रो इसके पत्र के जूस बनाकर उसको हम मसाज के रूप में अपलाई कर सकत है आधिक हैं कमर के दर्द के लिए शरीर के किसी वीभाग में अगर सूजन हो रही है इसको ठीक करने के कान का दर्द भी सूमंतर हो जाता है बिल्कुल ठीक हो जाता है इसकी जो नीचे जड़ होती है साथियों इसकी जड़ का हॉर्मोन को खर्पर धिए को खेन्स होटी है। इसकी जड nosso क cost बणा लेते हैं और उस ढॉक्षन से हम ड्यवीटी इस के से मिफ लिए को दिन में करणी इसके अफिना चाहिए तीन ग्राम पर्याप्थ होती है इस तरह की activity के लिए obesity को भी कम करने का कैरे करता है diabetes को blood glucose के regulate करने के साथ-साथ diabetes के healing में obesity को कम करने में और blood cholesterol के level को maintain करने में विशेश सहिक होता है साथियो whole plant का आप पूरे plant का चुखा कर पंचांग बना कर भी रख सकते हैं आप सकता अनुसार body metabolism को regulate रखने के लिए बुखार के लिए pneumonia कंडिशन है pneumonia जैसी अगर इस्तिती हो गई है उसको ठीक करने के लिए बार-बार होने वाले infection के लिए bound के healing के लिए आप इसको decoction बना कर seven कर सकते हैं fresh अवस्था में अगर सुरस मिल जाए तो उत्तम होता है अगर शरीर के उपर फूंसी पोड़े के समस्या है तो इनी प्लाइमेट में आशानी से देखने को मिलता है हमारे नौर्थ इंडिया में आशानी से लाजिस्थान पंजाब उत्तरपरदेश सभी जिए यह मिलता है और आपके छित्र में भी अगर यह मिलता हो तो और किस नाम से जानते हैं यह हमें जरूर कमेंट सेक्शन में लिख की जरूर बताईए हमारे यहां इसको हुल हुल कहते हैं और साइन्टिफिकली इसको क्लियों विस्कोसा कहा गया है यह मैं पहले ही आपको बता चुका हूं यहां पे छोटे-छोटे हीर्स हैं और इनमें थोड़ा चिप- इसको ज्यादा प्रोपेगिशन की कहीं आव सकता नहीं है ऐसे वीड यह आसानी से देखने को मिलता है इनी से स्पैड हो जाता है रूमेटिजम के लिए भी इसके जो बीज होते हैं उसका फाइन पेस्ट बनाकर घुपनों पर भी लगा सकते हैं रूबी फेस्ट का कारे कर देखना कर दाना करता है रेडबनेश को कम कर देता है और बलड़-फ्लो को जहाँ पर दर्ध होता है वहाँ पर बढ़ा देता है तो आशाणी से पेट का जो सैंसय हो कम हो जाता है इसको आप बुखार के लिए एन physically के लिए एंटिट्पाय। एक्टिविटी एनालजेसिक एक्टिविटी और डियाबिटीज कोलेस्ट्रोल ब्लड ग्ल्कोस को मैंटेन करने के लिए ओविसिटी को कम करने के लिए इस वरकार से आप इसको प्योग मिला सकते हैं वाइरल फीवर हो चाहे ब्यक्टिकल इंफेक्शन से फीवर हो उन दोनों में बहुत अच्छा कारे करता है अब अभी गर्मी के मौसम में इसमें वाइट यालो इस जो इनफ्लोरेसंस है यह आप देख रहे होंगे इस यालो इस स्मॉल एपिकल पॉर्शन को आप अगर पेस्ट बनाकर चहरे पर लगाते हैं तो चहरे की कांती बढ़ाने का भी कारे करता है कारे करता है एंटि इसके अंदर एंटि और कर सकते हैं सरीर के ऊपर ऑपर तो भी हो जाते हैं यस प्रकार से जानकारी सब्सक्राइब और अधिक जानकारी के लिए आप हमें इमेल भी कर सकते हैं और टैलिफोनिक समवाद भी कर सकते हैं आप से भी का धन्यवाद पर नाम मुश्कार